नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Tv24 में और मैं हूं अजय सिन्हा। दोस्तों, uttar pradesh में उपचुनाव होने हैं 10 विधानसभा सीटों पर और इसको लेकर uttar pradesh की सियासत गरमाई हुई है। चाहे वो समाजवादी पार्टी और congress का गठबंधन हो, चाहे भारतीय जनता पार्टी उन दसों सीटों पर जीत हासिल करना चाहती हो। दरअसल अगर 10 सीटों का गुणा गणित देखें तो 5 सीटें वो हैं जो समाजवादी पार्टी के खाते में पहले थीं, यानी अब उन 5 सीटों पर उपचुनाव होगा और बाकी की बची जो 5 सीटें हैं उस पर 3 सीटें बीजेपी के खाते में थी, एक खाते में थी रालोद के और दूसरी थी निषाद पार्टी के। और इन 10 सीटों पर अब महासंग्राम छिड़ने वाला है। ये 10 सीटें और ये उपचुनाव क्यों महत्वपूर्ण है? असल में 2027 में uttar pradesh में विधानसभा चुनाव होने हैं और उसको लेकर उससे पहले जो उपचुनाव हो रहा है वो माना जा रहा है 2027 का सेमीफाइनल। और सारे राजनीतिक दल, चाहे वो समाजवादी पार्टी हो, चाहे वो congress हो, चाहे वो बीजेपी हो और चाहे वो बहुजन समाज पार्टी हो, हर कोई इन 10 सीटों पर अपनी नजर गड़ाए है। दरअसल मामला ये उठ रहा था कि क्या समाजवादी पार्टी और congress का गठबंधन होगा, अगर गठबंधन होगा तो कितनी सीटें समाजवादी पार्टी congress को देगी। यहां पर मैं इस लाइन को कोट करना चाहता हूं कि कितनी सीटें समाजवादी पार्टी जो है वो congress को देगी, क्योंकि uttar pradesh की राजनीति की बात करें तो समाजवादी पार्टी का कद congress के मुकाबले बहुत बड़ा है। वहीं अगर भारतीय जनता पार्टी की बात करें तो भारतीय जनता पार्टी अपने सहयोगियों यानी रालोद और निषाद पार्टी को कितनी कितनी सीटें देगी, क्योंकि बात जो निकल कर आ रही है वो ये है कि निषाद पार्टी जो है वो 2 सीटों की डिमांड कर रही है, जो कि बीजेपी की तरफ से देना जो है वो संभव नजर नहीं आ रहा है। बहरहाल हर राजनीतिक दल अपना गुणा गणित लगा रहा है और चाहता है ज्यादा से ज्यादा सीटों पर चुनाव लड़ें। इस बीच समाजवादी पार्टी ने एक ट्रंप कार्ड चला, यानी जैसे ही हरियाणा विधानसभा चुनाव के नतीजे आए और congress को वहां हार का सामना करना पड़ा, क्योंकि congress हरियाणा में अपनी जीत का दम भर रही थी, वहीं जैसे ही congress को हरियाणा में हार का सामना करना पड़ा, समाजवादी पार्टी ने बिना देर करते हुए 6 सीटों पर अपने प्रत्याशी घोषित कर दिए। अब सबसे बड़ी चीज यह है कि वो congress जो हरियाणा विधानसभा चुनाव के नतीजे आने से पहले uttar pradesh की 10 विधानसभा सीटें जहां पर उपचुनाव होने, वहां पर अपने प्रभारी नियुक्त कर चुकी थी और एक तरह से प्रेशर पॉलिटिक्स खेल रही थी, यानी समाजवादी पार्टी पर दबाव बना रही थी कि 5 या 4 सीटें उसको मिले ही मिले। वहीं समाजवादी पार्टी ने उस प्रेशर को रिलीज कर दिया हरियाणा विधानसभा चुनाव के नतीजे आते ही और 6 सीटों पर प्रत्याशी घोषित कर दिए। अब सबसे बड़ी बात यह है कि किन 6 सीटों पर प्रत्याशी घोषित किए वो भी मैं आपको बता देता हूं।
करहल विधानसभा सीट पर जो है प्रताप तेज प्रताप यादव हैं, जो कि akhilesh yadav के ही घर के हैं, उनको टिकट मिला है। वहीं अयोध्या की मिल्कीपुर सीट से अजीत प्रसाद, जो कि सपा सांसद के बेटे हैं, उनको अवधेश प्रसाद के बेटे, उनको टिकट मिला है। इसके अलावा कानपुर की सीसा मऊ सीट है, जहां से इरफान सोलंकी जो है विधायक थे, उनके घर से नसीम सोलंकी को सपा ने उम्मीदवार बनाया है। मिर्जापुर से डॉक्टर ज्योति बिंद को, अंबेडकर नगर कटहरी सीट से शोभावती वर्मा को टिकट मिला है। अभी चार सीटें बची और समाजवादी पार्टी congress का रुख देख रही कि congress क्या डिमांड करती है और congress समाजवादी पार्टी का रुख देख रही है। बड़ी बात यह है कि ये चीजें चल रही थी uttar pradesh की राजनीति में, खबर नवीसों में कि समाजवादी पार्टी और congress का गठबंधन टूट जाएगा। उस पर भी akhilesh yadav ने एक बड़ा बयान दिया और कहा कि यह गठबंधन नहीं टूटेगा, congress के साथ गठबंधन होगा। यानी akhilesh yadav ने एक बार फिर से बड़ा दिल गठबंधन को लेकर दिखाया है। सबसे बड़ी बात यह है कि यहां हरियाणा चुनाव के नतीजे आते हैं, दूसरी तरफ uttar pradesh में akhilesh yadav छह विधानसभा सीटों पर अपने प्रत्याशी घोषित कर देते हैं। इसके तुरंत बाद प्रत्याशी घोषित करते ही दिल्ली में आज बड़ी बीजेपी की बैठक है, जिसमें uttar pradesh के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, अमित शाह समेत बड़े-बड़े नाम बीजेपी के उस बैठक में शामिल हुए। अब आप समझ सकते हैं कि uttar pradesh में 10 जो विधानसभा सीटें हैं वो कितनी महत्वपूर्ण है, उपचुनाव कितना महत्वपूर्ण है 2027 के विधानसभा चुनाव को लेकर, क्योंकि uttar pradesh की राजनीति और uttar pradesh का राजनीति में कद बेहद महत्वपूर्ण है। यानी uttar pradesh की सत्ता जिसके हाथ में है वो केंद्र में अपनी मौजूदगी दर्ज करवाता है, ये बात किसी से छिपी नहीं है। अब इस पर जो है जी न्यूज का है, जी uttar pradesh उत्तराखंड का, उसने भी ट्वीट किया और लिखा, यूपी उपचुनाव से जुड़ी हुई बड़ी खबर, दिल्ली में आज बीजेपी की बड़ी बैठक, सीएम योगी और दोनों डिप्टी सीएम होंगे शामिल, जेपी नड्डा के साथ होगी बैठक, कब होंगे उपचुनाव, इसको लेकर भी चर्चा है क्योंकि उपचुनाव की तारीखें अभी सामने नहीं आई हैं। 2024 के हालिया जो बीते लोकसभा चुनाव है उसमें uttar pradesh में बीजेपी का ग्राफ बहुत तेजी से डाउन हुआ और एक तगड़ा झटका जो है वो बीजेपी को मिला था। बीजेपी अब कोई भी झटका सहने के मूड में है नहीं, यानी अब कोई भी कमी बीजेपी अपनी ओर से नहीं रखना चाहती है। और इसके लिए सबसे बड़ी चीज यह है कि ये उपचुनाव अपने आप को uttar pradesh में बीजेपी के लिए एक अग्नि परीक्षा की तरह देखा जा रहा है। वहीं समाजवादी पार्टी जो कि 2027 में अपने आप को सत्ता का सबसे बड़ा दावेदार समझ रही है, वो भी कोई चूक नहीं करना चाहती और congress के साथ गठबंधन करने का जो बड़ा संदेश akhilesh yadav ने दिया है वो यही है कि इस वक्त akhilesh yadav चाहते हैं, समाजवादी पार्टी चाहती है किसी भी तरह से भारतीय जनता पार्टी को सत्ता से बाहर किया जाए और उपचुनाव उसकी एक तस्वीर गढ़ेगा। सबसे बड़ी बात यह है। वहीं अभी हाल के दिनों में uttar pradesh में राजनीतिक उठापटक भी देखने को मिली और आ, सबसे बड़ी चीज यह है कि उस उठापटक में समाजवादी पार्टी अपने लिए एक मौका तलाशती हुई नजर आई। इससे पहले आ, कुछ खबरों पर भी, कुछ खबरों की हेडलाइंस हैं उस पर भी नजर डाल लेते हैं गठबंधन को लेकर सपा और congress के। तो एबीपी न्यूज की है जिसमें लिखा है यूपी उपचुनाव पर akhilesh yadav ने दिया बड़ा बयान, कहा उपचुनाव में congress के साथ गठबंधन करेंगे। आज तक की खबर है यूपी में सपा और congress का गठबंधन रहेगा, कोर्ट है बात। उपचुनाव की छह सीटों पर उम्मीदवारों के ऐलान के बाद बोले अखिलेश। वहीं जागरण खबर है जिसमें लिखा है यूपी विधानसभा उपचुनाव में सपा congress का जारी रहे गठबंधन, akhilesh yadav ने अटकलों पर लगाया विराम। तो सबसे बड़ी चीज यही है कि akhilesh yadav ने अटकलों पर विराम लगा दिया और सीधे कहा है कि गठबंधन होगा, यानी बीजेपी को पटखनी देने के लिए पूरी तरह से akhilesh yadav तैयार हैं और अगर कुछ सीटें उनको congress को देनी पड़े तो इससे भी akhilesh yadav पीछे नहीं हटेंगे, क्योंकि akhilesh yadav ये बात जानते हैं कि हालिया बीते लोकसभा चुनाव में जिस तरह से congress और सपा के गठबंधन ने बीजेपी को uttar pradesh के अंदर पटखनी दी है, वही परिपाटी, वही पटकथा जो है वो उपचुनाव और 2027 के विधानसभा चुनाव में बनाए रखना चाहते हैं। लेकिन अभी uttar pradesh में जो एक उठापटक देखने को मिली जो है वो भी बड़ा चर्चा का विषय है। जब लोकनायक जयप्रकाश नारायण जी की जयंती थी उस पर जो है जब माल्यार्पण करने akhilesh yadav को जाना था और akhilesh yadav को जेपीएनआईसी जाने से रोका गया, यानी भारी पुलिस बल तैनात किया गया। इसके बाद akhilesh yadav को एक बड़ा मौका मिल गया और uttar pradesh की राजनीति फिर से गर्मा गई। यानी ये बात साफ हो गई कि uttar pradesh में बीजेपी और समाजवादी पार्टी आपस में आमने सामने की राजनीति बिल्कुल कर रहे हैं, यानी कोई भी एक दूसरे से कमतर होना नहीं चाहता है। अब इसको लेकर बड़ा राजनीतिक उठापटक हुआ। akhilesh yadav अपने आवास से निकले, उन्होंने बाहरी जो है जेपी की मूर्ति पर माल्यार्पण किया और सीधे तौर पर कह दिया कि हम झुकने वाले नहीं हैं, डरने वाले नहीं हैं। और बीजेपी सरकार पर यानी योगी आदित्यनाथ की सरकार पर तमाम तरह के आरोप लगाए गए। इसको लेकर akhilesh yadav ने वहां माल्यार्पण करते हुए अपने समर्थकों के साथ फोटो भी ट्वीट की और लिखा था, महान स्वतंत्रता सेनानी लोकनायक जयप्रकाश नारायण जी की जयंती पर कोटि कोटि नमन, ना रुके ना थमेंगे ना हम कभी डरेंगे, वो दमन करेंगे हम नमन करेंगे, समाजवादी पार्टी जिंदाबाद। अब इसको लेकर समाजवादी पार्टी और बीजेपी के समर्थक भी आमने सामने आ गए। सुधीर मिश्रा नाम के एक ट्विटर यूजर वो लिखते हैं, आपने जानबूझकर दुर्गा अष्टमी नवमी कन्या पूजन के दिन प्रदेश भर में सड़कों पर हंगामा कराया, ईद बकरीद पर ऐसा नहीं करते हैं, शांति से इफ्तार पार्टी करते हैं। वहीं रिक्की यादव जो कि सपा समर्थक मालूम देते हैं, ट्विटर यूजर हैं, वो लिखते हैं, संघर्ष के बीज से उत्पन्न हुई समाजवादी पार्टी है, यहाँ लाठियों ने भी हमारे साथियों के सामने हारकर सिर झुकाया, हमारे साथी पहाड़ तोड़कर रास्ता बना दें, लेकिन किसी को लगता है टीन की चादरें हमारा रास्ता रोक सकती हैं, हास्यास्पद, हैशटैग JPNIC। यानी uttar pradesh में एक बात बहुत साफ हो गई है कि बीजेपी जहां लोकसभा चुनाव में जो उसको uttar pradesh में हार का सामना करना पड़ा, यानी जिस तरह से उसकी सीटें कम हुई, उस हार का बदला लेने के लिए अब बीजेपी पूरी तरह से तैयार है। दिल्ली में बड़ी बैठक हो रही है उपचुनाव को लेकर, उपचुनाव की रणनीति को लेकर अमित शाह, योगी आदित्यनाथ समेत, समेत तमाम बड़े नेता उस बैठक में शामिल हो रहे हैं। वहीं uttar pradesh में akhilesh yadav एक बार फिर से अपने आप को राजनीति का सूरमा साबित करने के लिए अड़ गए हैं। उपचुनाव से लेकर 2027 के विधानसभा चुनाव तक akhilesh yadav ये बात चाहते हैं कि किसी भी तरह से बीजेपी को पटकनी दी, दी जाए। जयप्रकाश नारायण जी की जो जयंती पर राजनीतिक उठापटक हुई, उसको लेकर akhilesh yadav ने एक बड़ा संदेश भी बीजेपी को दे दिया है कि वो पीछे हटने वाले नहीं हैं। और congress के साथ जो गठबंधन का ऐलान किया है तो akhilesh yadav ने यह भी बता दिया है कि बड़ा दिल दिखाते हुए वो गठबंधन करेंगे। और इसके पीछे एक बड़ा जो कारण है वो ये है, किसी भी तरह से भारतीय जनता पार्टी को uttar pradesh की राजनीति में पटखनी देना। वहीं आने वाले समय में क्या कुछ होता है, सबसे बड़ा सवाल यही खड़ा होता है कि congress को कितनी सीटें समाजवादी पार्टी देती है, क्योंकि छह सीटों पर तो उसने अपने प्रत्याशी घोषित कर दिए हैं। आने वाले समय में कितनी सीटें देती, क्योंकि समय बहुत कम बचा हुआ है। वहीं बीजेपी की बैठ, बड़ी बैठक में क्या रणनीति तय होती है ये भी बाहर निकल के अभी मीडिया में सामने आएगा। और सबसे बड़ी चीज ये है कि uttar pradesh का ये उपचुनाव 2027 और uttar pradesh के राजनीतिक भविष्य के लिए बेहद अहम होने जा रहा है। और समाजवादी पार्टी और बीजेपी आपस में टकराने को पूरी तरह से तैयार है अपने समर्थकों के साथ, क्योंकि जमीन से लेकर सोशल मीडिया तक ये दोनों राजनीतिक दल जो है वो अपने अपने धनुष बाण यानी कह सकते हैं तरकश से तीर निकाल चुके हैं, साधे बैठे हैं और कौन किस पर कब हमला करेगा ये आने वाला वक्त बताएगा। बाकी दोस्तों इस पूरे मामले पर आप क्या सोचते हैं, क्या मानते हैं, कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, खूब शेयर करें और चैनल को Subscribe नहीं किया तो Subscribe करके बेल आइकन जरूर दबा लें। धन्यवाद।